Welcome back to my YouTube channel. मैं Sejal Mishra आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग आज हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे? सोशियोलॉजी में एक है हमारा धर्म। तो हम अब धर्म के बारे में आज पढ़ेंगे कि धर्म होता क्या है। सबसे पहले तो हम धर्म का धर्म का अर्थ जानेंगे, फिर उसकी परिभाषा एक आध दो राइटर के अनुसार, फिर हम उसकी विशेषता जानेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि धर्म क्या होता है। धर्म मानव समाज का एक ऐसा व्यापक, अस्थायी एवं शाश्वत तत्व है। क्या है? मानव समाज का एक ऐसा अस्थायी और शाश्वत तत्व है जिसके सम्यक रूप से समझे बिना हम समाज के रूप को समझने में असफल रहेंगे। मतलब बिना धर्म के बारे में हम समाज के रूप में जानने में असफल रहेंगे। धर्म मानव का अलौकिक शक्ति से संबंध जोड़ता है। क्या करता है? धर्म मानव का अलौकिक शक्ति से संबंध जोड़ता है। इसका संबंध मानव की भावनाओं, श्रद्धा एवं भक्ति से है। धर्म मानव के आंतरिक जीवन को ही प्रभावित नहीं करता, वरन उसके सामाजिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक जीवन को भी प्रभावित करता है। इस प्रकार धर्म मानव जीवन का प्रमुख अंग है। हम यहाँ धर्म की परिभाषा, उत्पत्ति, महत्व आदि की विवेचना करके करेंगे। तो धर्म क्या है आपको समझ में आया होगा। क्या है? बिना धर्म के हम क्या, किस समाज में क्या गलत है और क्या सही है, हम इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो और और धर्म क्या है? धर्म मानव का अलौकिक शक्ति में संबंध जोड़े रखता है, ठीक है। अब हम एक आध दो राइटर, जैसे एक हमारे राइटर है एडवर्ड टायलर के अनुसार देखते हैं। धर्म आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास। धर्म क्या है हमारा? आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है, ये टायलर ने कहा है, एडवर्ड टायलर ने कहा है, ठीक है। अब सेकंड राइटर देखते हैं सर जेम्स फ्रेजर। ये कहते हैं धर्म से मैं मनुष्य से श्रेष्ठ उन शक्तियों की संतुष्टि या आराधना समझता हूँ जिनके संबंध में यह विश्वास किया जाता है कि वे प्रकृति और मानव जीवन को मार्ग दिखाते हैं और नियंत्रित करती है। ये सर जो है, ये सर जेम्स फ्रेजर ये कहते हैं कि धर्म से मैं मनुष्य के श्रेष्ठ उन शक्तियों की संतुष्टि या आराधना करता हूँ, उन शक्तियों की जो श्रेष्ठ है, जिसके जरिए क्या होता है, जिनके संबंध में यह विश्वास किया जाता है कि वह प्रकृति अथवा मानव जीवन के मार्ग को दिखाती है और नियंत्रित करती है कि क्या मतलब वही पथ प्रदर्शन करती है कि आगे क्या सही है और क्या गलत है वही बताती है। दो राइटर और है, जैसे पी हार्नी हार्नी गमसी के अनुसार और एक और राइटर जो हार्बल है इनके अनुसार। तो आपको चाहिए तो वैसे एग्जाम में सिर्फ आप एक या दो राइटर के अनुसार लिख देंगे फिर भी सही है। अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट करके इन दोनों का भी ले सकते हैं। बिना वक्त गवाए अब हम चलते हैं, आपको थोड़ी सी इसकी विशेषता बता देते हैं। सो गाइस, धर्म की कुछ विशेषता या लक्षण देखते हैं। विभिन्न परिभाषाओं के आधार पर धर्म धर्म की निम्नलिखित विशेषताएं और मौलिक लक्षण प्रकट होते हैं। पहला क्या है? अलौकिक शक्ति में विश्वास। जैसे कि हमने उस राइटर, जो हमारे राइटर हैं एडवर्ड टायलर, इन्होंने भी बताया था कि धर्म आध्यात्मिक आध्यात्मिक शक्ति में विश्वास है। तो उन्हीं के अनुसार देखें तो लौकिक शक्ति में विश्वास ये क्या है? धर्म है। धर्म की सर्वोत्तम विशेषता यह है कि धर्म में यह विश्वास किया जाता है कि विश्व में कोई न कोई अलौकिक या दिव्य शक्ति है जो मानव से श्रेष्ठ है। यह शक्ति ही प्रकृति, मानव समाज, मानव जीवन एवं समत्व समस्त विश्व का संचालन करती है। यह अलौकिक शक्ति साकार या निराकार हो सकती है। ये शक्ति कुछ भी चाहे साकार भी हो सकती है और इसका कोई आकार नहीं भी हो सकता है, लेकिन कोई ना कोई अलौकिक शक्ति अवश्य है। सेकंड है धार्मिक क्रियाएँ। मानव ने अपने धार्मिक विश्वास को विभिन्न धार्मिक क्रियाओं जैसे पूजा पाठ, कर्म कांड, यज्ञ, हवन आ हवन एवं बलि आदि के द्वारा व्यक्त करता है। यही कारण है कि प्रत्येक धर्म में अलौकिक शक्ति से संबंधित बाह्य क्रिया पाई जाती है। कुछ धार्मिक क्रिया तो ऐसी होती है जिन्हें सामान्य व्यक्ति कर सकते हैं, किंतु कुछ के लिए धार्मिक विशेषज्ञ जैसे पंडे, पुजारी, पादरी, मुल्ला आदि का सहयोग लिया जाता है। हमारा अगला है पवित्रता की धारणा। धर्म और धर्म से संबंधित सभी वस्तुएँ, क्रियाओं, पुस्तकें, प्रतीकों आदि को पवित्र माना जाता है। दुर्खीम का मत है कि धर्म पवित्रता एवं अपवित्रता में भेद कराता है। जो चीज़ें धर्म से संबंधित होती है वे सदैव पवित्र मानी जाती है। यही कारण है कि हम मूर्ति, मंदिर, कर्मकांड की वस्तुएँ एवं पूजा को पवित्र मानते हैं, ठीक है। तो इसमें पवित्रता की धारणा भी पाई जाती है। और अगला हमारा क्या है, भावात्मक एवं मान मानसिक पक्ष। धर्म का संबंध हमारी भावनाओं एवं संवेगों से भी होता है। अलौकिक शक्ति में विश्वास, भय, श्रद्धा, भक्ति, आदर एवं प्रेम की भावना का संवेगों से जुड़ा होता है। हम अलौकिक शक्ति से डरते हैं, अतः उससे प्रेम भी करते हैं। इस प्रकार धर्म में भय मिश्रित श्रद्धा होती है। हम जानते हैं कि अलौकिक शक्ति प्रसन्न होने पर हमारा फल भला कर सकती है और नाराज़ होने पर हमें नुकसान पहुँचा सकती है। तो आप सब समझ रहे हैं कि धर्म, इसी धर्म के कारण मनुष्य डरता है। कुछ गलत करने से क्या करता है, डरता है कि मनुष्य नहीं देख रहे हुआ हो तो क्या हुआ, लेकिन ऊपर वाला तो देख रहा है, तो हमारे गलत का फल हमें ज़रूर मिलेगा। कहते हैं ना कर्म, तो वैसे ही उसी प्रकार। अब हम थोड़ी सी धर्म की सामाजिक उपयोगिता एवं प्रकार को देख लेते हैं। तो धर्म की सामाजिक उपयोगिता प्रकार में पहला हमारा हो जाता है सामाजिक संगठन के आधार पर। अगर हम सेकंड की बात करें तो सेकंड हमारा हो जाएगा नियंत्रण एवं प्रकारात्मक साधन के अनुसार, ठीक है। अगला आप देखते हैं, अगला हमारा है व्यक्तित्व के विकास में सहायक। अगला हमारा है भावात्मक सुरक्षा, और फिर हमारा है सामाजिक एकता में सहायक, और लास्ट हमारा है कर्तव्य का निर्धारण। तो कर्तव्य के निर्धारण में ही हम कहते हैं ना कि कर्म करो, फल की चिंता मत करो। तो I hope आपको धर्म के बारे में अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारी और भी वीडियो को देखें, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको अगर और भी पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी टॉपिक से अगर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। हम आपको अच्छे से अच्छे और कम से कम और कम से कम मेहनत में मतलब एकदम ईजी आपको हर एक कॉन्सेप्ट बताने का पूरा कोशिश करेंगे। धन्यवाद।